ओडिशा में हुए दर्दनाक हादसे ने पूरे देश की आंखें नम कर दी। ट्रेन से कोई अपने घर को लौट रहा था तो कोई काम के सिलसिले में अपने घर से बाहर जा रहा था। यात्री अपनी मंजिल पर पहुंचते, लेकिन उससे पहले ही उनका मौत से सामना हो गया। किसी ने सोचा नहीं था कि जो सफर आज वो कर रहे हैं वो उनका आखिरी सफर भी हो सकता है। अचानक तीन ट्रेन आपस में टकरा गई और फिर तबाही का वो मंजर चारों तरफ नजर आने लगा। घटनास्थल पर चीख पुकार मच गई। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सोनिया चौहान और आप देख रहे हैं News India का डिजिटल प्लेटफॉर्म। 250 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, सैकड़ों लोग मौत से जंग लड़ रहे हैं। जांच के लिए कमेटी भी बना दी गई है, लेकिन सवाल ये है कि इस हादसे के लिए जिम्मेदार कौन होगा? क्या डिपार्टमेंट की गलती या उसे चलाने वाले नेताओं की या ऐसे नेताओं को चुनने वाली पब्लिक की? ये बहस तो अनंत है। जब तक जवाब ना मिले ऐसे हादसों में बेकसूरों की मौत होती रहेगी।
ओडिशा के बालासोर में 2 जून को करीब 7 बजे रूह कंपा देने वाला ट्रेन हादसा हुआ। यशवंतपुर से हावड़ा जा रही दुरंतो एक्सप्रेस डिरेल हुई और हावड़ा से चेन्नई जा रही coromandel express से टकरा गई। इसके बाद कोरोमंडल की कई बोगियां ट्रैक से उतर गई और मालगाड़ी से टकरा गई। तीनों ट्रेनों की हुई टक्कर में अब तक 250 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। साथ ही 900 से ज्यादा लोगों का इलाज जारी है। वहीं हादसे के बाद ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी समेत कई नेता घटनास्थल पर पहुंचे और हालात का जायजा लिया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई। इस बैठक में पीएम मोदी ने मौजूदा हालात की जानकारी ली।